Big Boss 13 में होगी सिध्धार्थ शुकला की तीन डर्लेट प्रेन की वाइल कार्ड एंटरी नाम चौका देगा Big Boss 13 में इस बार सबसे अधिक चर्चा बटो रहे हैं सिध्धार्थ शुकला इस शो में आने से पहले सिध्धार्त शुकला का नाम रश्मे देसाई और आरती सिंग से जोड़ा खबर ये भी रही कि शो के अंदर सिध्धार्त शुकला और आरती सिंग की शादी हो सकती है हाला कि एक महीने के भीतर शो का गेम काफी बद्दा है रिश्टें के हिसाब से रश्मे और सिधार्थ की दुश्मनी साफ दिख रही है वहीं आरती सिंगह और सिधार्थ शुकला के बीच प्यार नहीं बलकि दोस्ती दिखाई दे रहा है ऐसे में अब शो के अंदर वाइल कार्ड कंटेस्टेंट के और पर शेफाली जरी वाला की इंटरी होने जा रही है एक वेब साइट की रिपोर्ट अनुसार शेफाली और सिधार्थ एक दूसरे को पहले डेट कर चुके है वेब साइट ने दावा किया है कि शेफाली की पहली शादी हर मीत गुलजार से होने से पहले शेफाली और सिधार्थ रिलेशनशिप में रह चुके है वेब साइट ने साल 2009 में हर मीत से शादी की लेकिन दोनों के रिष्टे सही नहीं रहे जिसके बाद शेफाली ने साल 2014 में प्रयागत्यागी से दूसरी शादी की दोनों एक साथ नच वलिये का भी विस्सा रह चुके हैं वेब साइट के अनसार सिधार्थ और शेफाली के ब्रेक अप की बज़े एक दूसरे के साथ कम ट्रेबिलीटी थी एक दूसरे के साथ रिष्टा सही नहीं रहने की वज़े से दोनों ने ब्रेक अप कर लिया था बिग बॉस तेरह इन सब के साथ रह चुके हैं सिधार्थ के रिष्टे वैसे आपको बता दें की रश्मी देसाई और आर्ती सिंग के अलावा सिधार्थ शुकला का नाम का जोल की बहन तनीशा मुखर जी से भी जू चुका है इतना ही नहीं दृष्टी दामी के साथ समिताबंसल के साथ भी सिधार्थ के अफ्यर और रिलेंशिप की चर्चा रही है हाला कि कभी भी कोई तरजानकारी सामने नहीं आई बिग बॉस तेरह वाइल कार्ड से घर में होगा हंगामा ऐसा माना जा रहा है कि वाइल कार्ड कंटेस्टेंट इस वी के अंत में शो में एंट्री करने वाले हैं ऐसे में शेफाली जरी वाला और सिधार्थ शुकला के बीच कैसा रिष्टा बनता है ये देखना दिल्चस्त होगा हिंदस्तानी भाव, तैसीन कुने वाला और भोजपुरी सुपरस्टार के सारी लाल यादा की भी एंट्री गेम में तड़का जरूर लगाएगी